आज हम Worksheet 85 करने वाले हैं और ये worksheet आपकी 18 February 2021 के लिए दी गई है। संविधान निर्माण जो आपका चैप्टर है इसकी पुनरावृत्ति हम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए फटाफट से आपके जो क्वेश्चंस हैं ये एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है। अगेन वही पैटर्न में हमें दिया हुआ है सिक्स क्वेश्चन। आपका मल्टीपल ये पैसेज के आधार पर आपको गद्यांश को पढ़कर सोर्स बेस्ड क्वेश्चन है देना है और सेवन एट नाइन टेन आपके जो हैं वो आपको आंसर लिख के करना है। तो चलिए सॉल्यूशन देख लेते हैं। क्वेश्चन है, संविधान किसे कहते हैं? हमें किसी देश या संस्था को चलाने के लिए कुछ नियमों की आवश्यकता होती है। इन नियमों के संकलन को हम संविधान कहते हैं, यानी कलेक्शन ऑफ रूल्स। इसको आप रूल बुक भी कह सकते हैं। जैसे इन हमारा जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, ये रूल बुक है जो बहुत सोच समझ के बनाया गया है किस तरीके से देश को चलाना है। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए, मैं ऑप्शंस नहीं सीधा आंसर बता रही हूँ आपको। दिसंबर 1946, 1946, ठीक है। हमारे देश के संविधान कब लागू हुआ था? तो 26 जनवरी 1950, जिसे आप अपने गणतंत्र दिवस के रूप में भी जानते हैं। रिक्त स्थान भरना है चौथे में, संविधान लागू होने का दिन को हम डैश दिवस के नाम से जानते हैं, गणतंत्र दिवस के नाम से जानते हैं, ठीक है। पांचवें प्रश्न में बोला है संविधान सभा की प्रारूप कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर या डॉक्टर बी आर अंबेडकर के नाम से भी जानते हैं। संविधान के बनाने में इन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया था। दिए गए अनुच्छेद को पढ़कर ध्यानपूर्वक प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो देखिए अनुच्छेद के आधार पर आपसे तीन प्रश्न पूछे गए हैं। दुनिया के कई देशों को संविधान दोबारा क्यों लिखना पड़ा? क्योंकि संविधान में दर्ज बुनियादी सिद्धांतों पर वहां के सामाजिक समूहों या राजनीतिक दलों की सहमति नहीं थी, ठीक है। तो इसलिए कई जगहों पर संविधान दोबारा लिखना पड़ा दुनिया के कुछ देशों में। संविधान का आचरण करने से आप क्या समझते हैं? संविधान का आचरण करने का अर्थ है संविधान का पालन करना। तीसरा है हमारा संविधान कैसे असाधारण है? हमारा संविधान सभी सामाजिक समूहों तथा राजनीतिक दलों के द्वारा सभी स्वीकार्य है, इसलिए हमारा संविधान असाधारण है। क्योंकि हमारा संविधान 200 साल की गुलामी के बाद बहुत ही सोच समझकर और पूरे दुनिया का जो संविधान था उसे अच्छी बातें कलेक्ट कर कर उसके बाद बनाया गया था, इसलिए हमारा संविधान सबके मान्य है, इसलिए असाधारण है। संविधान क्यों जरूरी है? तो संविधान निम्नलिखित कारणों से ज़रूरी है। कानून शासन के लिए, ठीक है, देश को चलाने के लिए कानून व्यवस्था होनी चाहिए। समानता के अधिकार के लिए, विवादों से बचने के लिए। विवाद से क्यों नहीं बचेंगे? क्योंकि संविधान सबके विचारों के आधार पर बना है। शासन व्यवस्था के कार्य और शक्तियों के निर्धारण के लिए कि किस तरीके से आगे देश को चलाना है, इसलिए संविधान में समय समय पर कुछ बदलाव भी किए जाते हैं।
प्रश्न आठ में बोला है, हमारे देश में संविधान के क्या क्या कार्य हैं? तो सरकार की शक्तियों तथा कार्यों का निर्धारण, जैसे कि हमारे संविधान में पीएम, प्रधानमंत्री जो हैं, कैसे उनकी नियुक्ति होगी, अपॉइंटमेंट होगी, कैसे उनको कार्य करना है, उनकी क्या पावर्स होंगी, ये सब कुछ संविधान में लिखा हुआ है। प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति का कैसे चुनाव होगा, सीएम का कैसे चुनाव होगा, कार्यपालिका कैसे कार्य करेगी, सब कुछ संविधान में लिखा हुआ है। तो this is a rule book. एक देश का एक नियम निश्चित करना, ठीक है, सब कुछ निश्चित करना, समानता सुनिश्चित करना, कैसे? फंडामेंटल राइट्स, हमारे मौलिक अधिकार हैं और उन मौलिक अधिकारों को हमारा संविधान बनाता है। भेदभाव को रोकना, ये भी मौलिक अधिकार के अंतर्गत। न्याय प्रदान करना, संविधान ने बता रखा है कि हमारी कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका होगी तो न्यायपालिका न्याय करेगी, और शांति व्यवस्था को बनाए रखना। तो ये सारे कार्य हैं हमारे संविधान के। संविधान लिखते समय किन किन बातों का ध्यान रखा गया था? विविधता, धर्मनिरपेक्षता। सबसे पहली बात तो जो हमारा देश है ये माना गया कि बहुत ज़्यादा वेरिएशन पाई जाती है, चाहे जाति, धर्म, लिंग और चाहे जोग्राफिकल विविधता की बात करें, हर तरीके से वेरिएशन पाई जाती है। धर्मनिरपेक्षता, समानता, सामाजिक न्याय और देश की अखंडता, इन बातों को ध्यान में रखकर हमारे देश का संविधान लिखा गया था। आपके अनुसार हमारे देश के विकास में हमारा संविधान कितना सार्थक है? तो कैसे हमारे देश डेवलपमेंट में हेल्प कर सकता है? हमारे संविधान ने देश की अखंडता को सुनिश्चित किया है। हमारी संविधान नहीं सामाजिक न्याय और समानता को सुनिश्चित किया है। आपसी विश्वास तथा भाईचारे को बढ़ावा दिया है। संविधान ने एक समान अवसर प्रदान कर देश के आर्थिक पथ पर आगे बढ़ने में मदद की है। तो ये आपके दस प्रश्न थे जो इस तरह से थे। I hope आपने कर लिए होंगे। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।